वेल्कम तो केप्टन एगरो गाइज आज का हमरा वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे एनिबल से रिलेटेट कुछ इंपोर्टेंट फेक्ट्स गाइज आज का मोसम आप देख रहे हो जैसा की बहुत सुवाना है ठंडी ठंडी हवाई चल रही है और इस मोसम में आप जान आने वाले हो एग्रिकल्चर से लेटेड मॉस्ट इंपोर्टेंट फेक्ट्स तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं सुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखाए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले पास्ट में जो बेल आइकन है उ वोसं भी वड़ा सुवाना हो रहा है तो चलिए और धिkes करते हैं गाईज आज का हमारे ऑधा करेंगे फिक्ट की सबसे मेरा फेक्ट काता है और फिसकारी करते है और मुर्गी से ईंड़ा बहर आता है और मुर्गी क्या है एक महसारी है जो मुर्गी अग्रिक से निकलता है तो इसे तो महासारी व्हुआ लेकिन ऐसा नहीं होता है according to science अंडा क्या है साकारी है तो साकारी क्यों बोलते हैं इसका reason है बच्चों इसका reason क्या है कि जितने भी अंडे market में available मार्केट में मिलते हैं सारे के सारे अंडे अन फर्टिलाइज होते हैं मतलब अन इससे चित होता है उनमें कोई भी आगे बच्चा या बुरून नहीं बनता है इसलिए अंडे को साकारी बोला गया है तो आज से जो अंडे नहीं खाते अंडे खाए सरदी काम हो समय थोड़ी से हेल्थ भी आप लोगों की बन जाएगी अगला फ्यक्त आता है हमारे पास मॉस्ट इंपोर्टेंट कि सबसे ज्यादा लॉंगेस्ट जेस्टेशन पिरेड कि से एनीमल का होता है मतलब गर्ब काल आओधी गर्ब काल जानते हो आप सभी जैसे हूमन में होता है ना कि महीलाओं में बच्चा कितने तक पेट में रहत यह वह अपने बच्चे को छेसो चालीश से लेकर छेसो साट दिन तक अपने पेट के अंदर रखती है करीबन करीबन 95 वीक्स केने का मतलब एक साल में 300 पेशर दिनों होते हैं तो उसका डबल हो गया यार सोचो इतने दिन तक वह अपने बच्चे को उसके पेट के अंदर सबसे कम दिनों तक कौन सा अपने बच्चे को पेट में रखता है तो गाइज वह अपसम एक छोटा सा चुवे जैसा आइनीमल होता है जिसकी गर्ब का अलाउधी आउनली 12 डेज होती है बारा दिनों तक अपने पेट के अंदर वह बच्चे को रखता है और एक बार में करीबन करीबन 16 से 20 बच्चों को जन्म देता है और बात करें चुवे की तो चुवे का जैस्ट्रिशन पीड़ होता है सोला दिन का सबसे कम आपसम का और सबसे अधा एलिफेंट का चलिए आगे बढ़ते है अगला फेक्ट आता है हमारे पास मौस्ट इंपरेंट इसा कौन सा एनीमल है जो जंप नहीं कर सकता है मतलब एसे उचल नहीं सकता है तो कौन सा एनीमल है सोचो सोचो ओ एनीमल है एलि तो अपने जीवन काल में कितने गिलास दूद दे देती है मैं बात कर रहा हूँ गिलास की तो गाइस एक काउ अपने जीवन काल के अंदर पूरी लाइप स्पेम के अंदर टू लेक गिलास दूद देती है दो गिलास दो लाख गिलास कितने दो लाक की बात कर रहा हूं, इतने गिलास दूद देती है अपने जीवल कान के अंदर अगला fact आता है, अगर हम गाई को गाना सुनाए, कब जब दूद निकाल रहे हैं, जब मिल्किंग कर रहे हैं उस टाइम पे अगर हम काउ को गाना सुनाए तो उस टाइम पे वो दूद जादा देती है नग्श बात करते हैं अगला फेक्ट इसनेल इसनेल आप सभी जानते हो घेंगा घेंगा सुनाओगा आपने बरसात के मुसम में आपको मिल जाएगा उसका क्या फेक्ट है कि वो कितने दिनों तक सो सकता है जैसे हम कितने दिनों तक सो सकते हैं एक रात दो रात तीन रात कितनी रात मेक्जिमम बताओ आप अच्छा कूमकरन का नाम सुनाए वो छे महिने तक सोता था लेकिन जो इसनेल है उससे भी जादा सोता है कितना तीन साल तक continuous हो सकता है एक गेंगा एक स्नेल चलिए अगले effect की बात करते हैं जो कोईल होती है ना कुकु करती है आपने नाम सुना होगा कोईल कोलास वो कितने कितने घंटे तक maximum सो सकती है तो गाइज वो 22 हार्स तक सोती है कितने घंटे सोती है 22 घंटे सोती है चलिए अगला effect आता है हमारे पास most important जो जिराफ आप लोगों ने देखा जिराफ को जिसकी गर्दन लंबी होती है पेड़ पोदों पर ऐसे खा लेता है वह अपना पेटे से भड़ लेता है तो जिराफ होती है उसकी जीब कैसी होती है हमारी जीब कैसी है आपकी जीब कैसी है बा साज कर सकता है क्या आपने कभी सोचा है कि एक साल में एक सर्फ इतने काउस को प्रेगनेंट कर तो अगर वात रहता है एक सांड के अंदर यह मैं बता रहा हूँ देशी चलिए बात करते हैं विदेशी ठीक है एडवांस तो विदेशी जो बुल होता है विदेशी जो सांड होता है और एक वर्स में एक हजार गायों से भी जादा को घरबित कर देता है एक सांड ठीक है तो यह हमारा most important factor तो guys कैसी लगी आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे हैं